दोस्तों स्वागत है आप सभी का BSc and NSE ADDA में। आइए पहले हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं आज के अपने intraday स्टॉक का और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा स्टॉक था आईसीआईसीआई बैंक का। इसे बाय करना था आठ सौ छाछठ के ऊपर, शॉर्ट सेल करना था आठ सौ चौवन के नीचे। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, यह स्टॉक ओपन हुआ था आठ सौ सत्तावन पर और उसी के बाद से इस स्टॉक ने हाई टच किया था आठ सौ सड़सठ पॉइंट चार पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने बाय साइड के पॉइंट को टच जरूर किया था और हल्का सा ऊपर गया, लेकिन इसने प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं दिया, तो आज आपको बाय साइड के टारगेट्स नहीं अचीव हुए होंगे। शॉर्ट सेल साइड में आपको शॉर्ट सेल करने का मौका अवश्य ही मिला होगा, लेकिन दोस्तों इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल साइड के भी टारगेट्स प्रॉपर अचीव नहीं होंगे, लेकिन इस स्टॉक में शॉर्ट सेल साइड को आपको कॉस्ट टू कॉस्ट निकलने का मौका अवश्य ही मिला होगा। और आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि कल हम अपनी intraday की ट्रेड किस स्टॉक में डाल सकते हैं। कल का स्टॉक रहेगा हमारा हिंडाल्को का। इसे बाय किया जा सकता है 403 पर, पहला टारगेट 406, दूसरा टारगेट 411। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं तीन सौ पंचानवे पर, पहला टारगेट तीन सौ बानवे, दूसरा टारगेट तीन सौ अट्ठासी का। और दोस्तों इस स्टॉक में Stop Loss रहेगा 5 पॉइंट का। तो कल की हमारी intraday की trade Hindalco buy 403, short sell 395, stop loss 5 point. तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से ट्रेड डालिए, intraday trading रूल्स को जरूर ही फॉलो करिए। Rule number one, minimum profit सबसे पहले बुक करना है। Rule number two, stop loss को जरूर लगाना है। Rule number three, over trading नहीं करना है। Rule number four, proper breakout होने पर एंट्री लेना है, आपको कभी भी जल्दबाजी नहीं करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दें। कल फिर से आप सभी से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।